हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक ऐसे इंजेक्शन के बारे में बताऊंगा जिससे यदि आप अपनी बकरी की भूख बढ़ाने, वजन बढ़ाने, कमजोरी दूर करने में आप उस इंजेक्शन का उपयोग अपनी भेड़ बकरियों में, बकरे बकरियों में कर सकते हैं और नहीं आपके बकरे बकरियों में इसी तरह का कोई नुकसान नहीं करेगा। कौन सा इंजेक्शन आता है, उसकी कितनी डोज देनी चाहिए, किस रूट से आपको लगाना चाहिए और कितने दिन आप अपने जो भेड़ बकरी हैं उनमें देना चाहिए और वह क्या क्या काम आपकी अदर जो डिजीज़ हो जाती है, यानी किस तरह के सिम्टम्स, और भी मैं बताऊंगा कि वह इंजेक्शन आपके किस तरह की दिक्कतें यदि भेड़ बकरियों में देखने को मिल रही हैं तो आप उस एक अकेले इंजेक्शन से कई तरह की बीमारियों का समाधान आप अपने भेड़ बकरियों में करा सकते हैं, जो कि किसी भी तरह का कोई नुकसान भी न करे। इस तरह का इंजेक्शन के बारे में आपको बताया जाएगा। वीडियो जरूर लंबी होगी लेकिन स्किप करके मत देखना, पूरा देखना। आपको पता है कि चैनल पर जो नए आए हैं या पहली बार जुड़े हैं, जितने भी जो भेड़ पालक BakriPalan, तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है ताकि आपकी भेड़ बकरियों में किसी भी तरह की कोई भी दवा, इंजेक्शन, पाउडर, टेबलेट नुकसान न करे। तो ये इस चैनल की जितनी वीडियो होते हैं आपने भेड़ पालक BakriPalan उनके साथ जितना हो सकता है शेयर कराएं ताकि उन्हें भी प्रॉपर नॉलेज मिले। देखो, यदि आपकी भेड़ बकरी खाना पीना नहीं कर रही है, सुस्त रहती है या कम खाती है, कम खाती है यानी कम जुगाली करती है, या कभी कभी कम खाती है, कभी सुस्त बैठी रहती है, यानी इस तरह के सिम्टम्स यदि आपकी बकरियां देखने को मिलती हैं, या आप अपनी बकरियों को चारागाह में चराने के लिए लेकर के जाते हैं झुंड में, तो आपकी बकरी वो अलग हो जाती है अन्य बकरियों से, तो उस स्थिति में भी आप उस इंजेक्शन का उपयोग अपनी बकरियों में करा सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसी तरह से यदि बकरियों का वजन कम हो गया है, कमजोरी आ गई है, क्योंकि कई बार बकरियां खाना पीना नहीं करती हैं तो उसकी वजह से कमजोरी आ जाती है, धीरे धीरे उसका वजन डाउन हो जाता है, कमज़ोर हो गई, वजन डाउन हो गया, तो भी आप उस इंजेक्शन का उपयोग अपनी बकरियों में करा सकते हैं। इसी तरह से यदि बकरियों में जिस प्रकार से इंडाइजेशन की शिकायत, किसी भी तरह का इंडाइजेशन हो जिसमें बकरियां खाना पीना से संबंधित या पेट की बीमारी हो गई हो, या यदि आपकी बकरियों की लीवर कमज़ोर हो गई हो, या यदि आपकी बकरियों में किसी तरह की विटामिन डेफिशिएंसी हो गई हो, या यदि आपकी बकरियों में कुछ इस तरह की, यदि आपने कुछ इस तरह की दवा दे दी जिसकी वजह से बकरियों की जो लीवर है या कुछ इस तरह का तेलीय पदार्थ दे दिया जो लीवर पर जमा हो गया, जिसकी वजह से बकरियां पानी खाना पीना कम हो गया, तो भी उस इंजेक्शन का उपयोग आप अपनी भेड़ बकरी बकरे में आसानी से करवा सकते हैं। इसी के साथ यदि भेड़ बकरियों में एनीमिया की शिकायत हो गई, एनीमिया यानी ब्लड की कमी आ गई, जिस प्रकार से प्रेग्नेंट बकरियां हैं ब्लड की कमी आ गई, आँखों की झिल्ली देखेंगे तो उसमें क्या है कि सफ़ेद सफ़ेद सी हो गई, या बकरियां एनीमिया की वजह से कई बार क्या हो जाता है कि बकरियां कमज़ोर हो जाती हैं, इनफर्टिलिटी बांझपन में चली जाती हैं और बकरियां हीट में भी नहीं आ पाती है। तो कई तरह की दिक्कतें बकरियों में देखने को मिलती है। इसी के साथ यदि आपकी बकरियां जिस प्रकार से अच्छी शाइनिंग नहीं ले रही हैं तो भी आप उस इंजेक्शन का उपयोग अपनी भेड़ बकरियों में करा सकते हैं। आप कौन से रोग के अंदर करा सकते हैं? यदि जिस तरह से इंडाइजेशन से संबंधित यानी खाना पीना नहीं कर रही है, एनोरेक्सिया यानी कई दिनों से यदि बकरियां बीमार थी उसकी वजह से खाना पीना नहीं कर रही हैं तो आप लगा सकते हैं। या कई तरह की जो डिजीज़ जिस प्रकार से थनैला रोग हो गया या कोई अदर ब्लड में किसी तरह की विटामिन डेफिशिएंसी हो गई या कई इस तरह की जो बड़ी बीमारियां हो गई, bacterial, viral, mastitis, other metritis, यानी किसी भी तरह की जो बीमारियां हो गई हैं तो भी आप उनमें आप भी इंजेक्शन का उपयोग करा सकते हैं। यानी किसी भी तरह की बीमारी हो जैसे बकरियों, तो वहाँ पर भी आप उस तरह के इंजेक्शन का उपयोग अपनी बकरियों में सपोर्ट थेरेपी के तौर पर यदि जो इंजेक्शन लगा रहे हैं उनके साथ आप इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपकी बकरियों में देखने को मिलता है। तो वह इंजेक्शन आता है जो विरबे का Rumeric Injection, जो आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है Rumeric Injection, जिसके अंदर साल्ट आता है B complex and amino acids. B complex and amino acids, इसके साथ अदर जो इसके अंदर जो साल्ट आते हैं कितने एम जी में जो आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहे हैं वह मिले होते हैं। विटामिन बी फाइव है, बायोटिन्स हैं, अदर इसके अंदर हैं, लीवर को प्रिपेयर करने के लिए हैं, पशुओं में ब्लड का जो भेड़ बकरियों में ब्लड का सर्कुलेशन तेज़ करने के लिए हैं। तो ये जो साल्ट का इंजेक्शन है ये आपकी भेड़ बकरियों के लिए एक रामबाण इंजेक्शन है। हालांकि जो ये इंजेक्शन है ये इंजेक्शन किसी भी तरह का ऐसा नहीं है कि आपको बकरियों में बहुत ज़्यादा नुकसान करता है। यदि आप सही मात्रा में देंगे, सही दिनों तक देंगे और जो मैंने डिजीज़ बताई है उस तरह की डिजीज़ में आप इस इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। यदि आपकी बकरियां स्वस्थ हैं, किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप अपनी बकरियों को अच्छा वेट गेन करना चाहते हैं, मोटा करना चाहते हैं, कमजोरी दूर करना चाहते हैं, स्वस्थ बकरियों में भी आप इस इंजेक्शन का उपयोग लगातार तीन दिन तक उपयोग कर सकते हैं यदि किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं है तो भी। यदि आपकी बकरियां बीमार हो गई हैं, जो मैंने आपको बताई इस तरह की दिक्कतें हो गई हैं जो कि, तो भी आप उस इंजेक्शन का उपयोग अपनी बकरियों में करा सकते हैं। या यदि आपकी बकरियों में कुछ इस तरह की जो ट्रीटमेंट करवा रहे हैं, जिस तरह से कोई इस तरह की एंटीबायोटिक इंजेक्शन लगा रहे हैं, भारी एंटीबायोटिक इंजेक्शन लगा रहे हैं, तो वहाँ पर क्या करती है कि बकरियां एंटीबायोटिक इंजेक्शन का प्रयोग करें तो भूख कम कर देती हैं, तो उनमें आप सपोर्ट, उनके साथ भी आप इस इंजेक्शन का उपयोग अपनी भेड़ बकरियों में करा सकते हैं। देखो इस इंजेक्शन की वैसे स्टैंडर्ड डोज होती है एक एम एल पर चालीस K G body weight, intramuscular व इंट्रावेनस, यानी दोनों रूट से ये इंजेक्शन भेड़ बकरियों में लगाया जा सकता है। इंट्रामस्कुलर भी होता है और इंट्रावेनस भी, दोनों रूट से इंजेक्शन लगाया जाता है।
इस तरह से आप इसकी डोज लगाई जाती है। लेकिन यदि आपकी बकरियों में जिस प्रकार से यदि बीस से तीस के जी के लगभग वजन है, तीस के जी के लगभग, तो आप एक एम एल इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस तक आप प्रयोग कर सकते हैं। यदि बकरियों में दिक्कत ज़्यादा है तो वहाँ पर इसकी डोज घटाई भी जा सकती है और बढ़ाई भी जा सकती है। वह आप पर का वेटरनेरियन निर्भर करता है कि इसकी डोज घटाएं या बढ़ाएं। लेकिन यदि 30 केजी तक है तो आप एक एम एल इस इंजेक्शन का प्रयोग करते हैं। ज़्यादा आपको इस इंजेक्शन की डोज लगानी नहीं है। 30 एम एल का जो इंजेक्शन आता है वह सौ रुपये में आपको मिल जाता है। तो आपकी बकरियों का वजन जिस प्रकार से 30 केजी है तो एक एम एल लगा दें, 60 केजी है तो दो एम एल लगा दें। और लगाना कितने दिन है, तीन दिन से लेकर पाँच दिन तक, यानी लगातार आप तीन दिन पाँच दिन तक, जैसे आज आपने लगा दिया इंजेक्शन तो आप फिर दूसरे दिन लगा दें, फिर तीसरे दिन लगा दें, इस तरह से तीन दिन से लेकर के पाँच दिन तक इस इंजेक्शन को लगाया जा सकता है बकरियों में। ज़्यादातर यदि बकरियां जो भूख वजन इस तरह की दिक्कतें सबसे ज़्यादा देखने को मिलती हैं तो वहाँ पर आप तीन दिन से लेकर के पाँच दिन तक इस इंजेक्शन का उपयोग अपनी बकरियों करें। ये इंजेक्शन आपकी बकरियां प्रेग्नेंट है, गाभिन है, कोई नुकसान नहीं करेगा। दूध देने वाली बकरी हैं, कोई नुकसान नहीं करेगा। मीट वाले जो है बकरे हैं जो मेल कैटेगरी के अंदर, कोई भी नुकसान नहीं करेगा। ये इंजेक्शन लगाने के बाद में भी यदि मीट के पर्पज़ पर यदि किसी को उपयोग में ले रहे हैं या दूध में का उपयोग ले रहे हैं तो कोई भी नुकसान नहीं करेगा। कहने का मतलब है कि इस इंजेक्शन का कोई भी नुकसान आपके बकरे बकरियों में नहीं है। इतना महंगा इंजेक्शन आता नहीं है, रिजल्ट आपके बकरे बकरियों में अच्छा देता है। तो आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि इंजेक्शन आपके बकरियों में क्या काम करता है। आपको कहीं पर भी विवेक का प्रोडक्ट है, कहीं पर भी किसी भी क्षेत्र में आपको मिल जाएगा। तो जितने भी जो भेड़ पालक हैं, BakriPalan हैं, यदि आपकी भेड़ बकरियों में इस तरह की दिक्कतें हैं तो आप ये तीस एम एल, सौ एम एल की वाइल में भी होता है, सौ एम एल आपको तीन सौ रुपये के लगभग मिल जाता है। तो आप बड़ी डोज भी ला करके जो ज़्यादा भेड़ बकरियाँ रखते हैं सभी में आप इस इंजेक्शन का उपयोग करा सकते हैं बिना किसी साइड इफेक्ट। लेकिन ये इंजेक्शन जब भी आप उपयोग करें तो आप इसे ठंडी छांव में रखें, धूप में ना रखें, अच्छा रिजल्ट लेना। तो ये वीडियो जितना हो सकता है इसी तरह से आपको आदर जो इंजेक्शन दवा है उसी के अनुरूप आपको इस चैनल पर इसी तरह की वीडियो आपको लाई जाएंगी। अच्छी तरह से समझाया जाएगा साधारण भाषा में, सरल भाषा में, ताकि भेड़ पालक BakriPalan अच्छी तरह से समझ में आ जाए। तो वीडियो जितना हो सके शेयर करें, इसी तरह से वीडियो देखते रहें।